इवनिंग छात्रों, मैं आपका व्यवसायिक शिक्षक दीपक सिंह और अप्रगामी तरंग थोड़ा सा इस पर डिस्कस कर लिया जाए, थोड़ा चैप्टर लंबा भी है और इसको पाँच पाँच मिनट में दो वीडियो में ख़त्म किया जा सकता है। तो कल सवेरे भी एक बना देंगे पाँच मिनट का, पाँच मिनट का भी सुन लें आप। इसमें क्वेश्चन भी देखिए इस तरह से आ सकता है, बद्ध माध्यम क्या है, अप्रगामी तरंग किसे कहते हैं, समीकरण दें, चार क्वेश्चन इसके अंदर हैं। अप्रगामी तरंग की विशेषता क्या है, प्रगामी तरंग से इसकी तुलना करें, ध्वनि के मूल स्वर, अधिस्वर या सन्नादी स्वर को समझाएं। मेलोडी या कुंडलनी जरूर आता है एक ठो पूछने के लिए, एक पूछता है इसका वर्णन चित्र सहित कर दें। तो आइए देखते हैं बद्ध माध्यम क्या है। बद्ध माध्यम जैसे आप बांसुरी वगैरह बजाते हैं तो उसके अंदर जब फूंकते हैं तो तरंगें या सितार बजाएं तो इसमें एक बद्ध माध्यम है, उसका माध्यम जो है एक निश्चित परिसीमा बाउंड्री रहती है जिसकी सीमाएँ जो है स्पष्ट पृष्ठों द्वारा अलग होती हैं, इसे हम बद्ध माध्यम कहते हैं। जैसे आप सितार है, बांसुरी है, तो इसमें आप देखेंगे कि तरंगें आपस में लौट आती हैं। तो इस प्रकार बद्ध माध्यम में आपतित और परावर्तित दोनों प्रकार की तरंगें प्रभावित होती हैं और इनके अध्यारोपण से जो परिणामी तरंग है वो बद्ध माध्यम में कुछ निश्चित आवृत्तियों वाले कंपन होते हैं और इसे हम इसको अब यही इसकी अभिलाक्षणिक आवृत्तियाँ कहलाती हैं बद्ध माध्यम की। और इन्हें हम अक्सर बांसुरी, तबले और या तार, सितार के तार में इसको देख सकते हैं। ये दो प्रकार की हो सकती हैं, एक तो कोमल, कोमल का मतलब है कि जिसमें जड़त्व नहीं होता, मुक्त अथवा कोमल परिसीमन होती हैं जिसमें वायु का स्तंभ खुला हो, पतली डोरी जो एक सिरे के लिए मुक्त हो तथा मोटी डोरी जिसका एक पतली डोरी से जुड़ा हुआ हो, मतलब ओपन हो वो, उसका कोमल हो, और इसका दाब परिवर्तन भी इसमें सदैव शून्य होगा। और कठोर अब जो रहेंगी उसमें एक तरफ डोरी को अगर आप बांध दें तो इस पर दाब का कोई प्रभाव भी नहीं पड़ेगा, और दृढ़ आकार से पतली डोरी को एक तरफ से बांध दें तो जैसे सितार है आपका, इसमें सभी बिंदु सदैव विराम अवस्था में रहते हैं। अप्रगामी तरंग का परावर्तन देखें आप तो ये एक यहाँ अगर आपने मुक्त अथवा कोमल है इसको बांध दिया यहाँ, तो इससे जो एक तरंग ऐसे जाएगी वो आपतित स्पंद होगी, और इसी तरह से जब ये लौटेगी तो परावर्तित स्पंद इसको हम कहेंगे। ये कोमल अथवा मुक्त में पाया जाता है। अब यहाँ बात आती है कि आ, अगर कठोर और दृढ़ तरल से परावर्तन होगा, ये कठोर दृढ़ तरल से, तो हमेशा इसमें ऊपर ही आपतित और परावर्तित लौटेगा भी तो ऐसे ही लौटेगा। तो इस तरह की तरंगों का आपतन और परावर्तन इसमें हम देखते हैं बद्ध माध्यम में। अब यही अप्रगामी तरंग की परिभाषा अगर आपको कर बतानी हो तो आप आराम से बता सकते हैं कि बद्ध माध्यम में सभी प्रकार, मतलब सभी प्रकार के सामान्य दो या तो अनुदैर्ध्य हों, जैसे तालाब में आप कंकड़ फेंकते हैं तो अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न होती है, और रस्सी आप ले लें तो अनुप्रस्थ।
सॉरी मैं थोड़ा उल्टा बोल गया, तो अनुप्रस्थ तरंगे आपको मिल जाती हैं तालाब से और रस्सी से यहाँ पर। तो एक ही चाल की परंतु अगर विपरीत दिशा में है, दो तरंगे अनुप्रस्थ हों या अनुदैर्ध्य हों और ये विपरीत दिशा में चलती हैं तो उनके अध्यारोपण से एक नई तरंग उत्पन्न हो जाती है जो माध्यम में स्थिर प्रतीत होती है। इस प्रकार की नई तरंगों को हम प्रगामी तरंग कहते हैं। और अप्रगामी तरंगों में चूँकि ऊर्जा का संचरण नहीं होता, इस प्रकार अनुदैर्ध्य जो प्रगामी तरंग होंगी के अध्यारोपण से, अनुदैर्ध्य प्रगामी तरंगों के अध्यारोपण से जो तरंग मिलती है वह अप्रगामी अनुदैर्ध्य तरंग कहलाती है, अनुदैर्ध्य अप्रगामी तरंग कहलाती है। जैसे कि आप आ, सीटी ले लें, बीड़ा ले लें, बिगुल ले लें, तो इसके अंदर जो है आपका जो तरंग आएगी वो अनुदैर्ध्य अप्रगामी तरंग कहलाएगी। उम्मीद है कि आप इसको समझ रहे हैं, मैं पेज में भी दे दूंगा। इसको बनने के लिए शर्तें क्या होती हैं, तो शर्त यही है कि अप्रगामी तरंग बनने के लिए पहला तो बद्ध माध्यम आपका होना चाहिए, चूँकि बद्ध माध्यम मैंने आपसे पूछा भी, और निस्पंद और प्रस्पंद ये दोनों रहने चाहिए। तो उनके बीच की, जैसे दो निकटतम स्पंदों के बीच दूरी या प्रस्पंदों के बीच तरंग की दूरी की तरंग दैर्घ्य की लंबाई की आधी लैम्डा बटा टू होती है, और जबकि एक निकटतम निस्पंद और प्रस्पंद के बीच की दूरी तरंग दैर्घ्य की चौथाई एक बटा चार होती है। ये दो शर्तें आप याद रखें। और उसके बाद हम आते हैं तो एक इसका समीकरण दिया है, आप पूछ लेता है इसका तरंग का समीकरण क्या होता है। तो ये देखिए आपतित तरंग का समीकरण सीधे आपसे पूछता है Y one A sine two pi T upon T minus X upon lambda. ये टी आपका आवर्तकाल है और टी बराबर ही छोटा रहता है ये। और परावर्तित तरंग का समीकरण भी वाई जो वापस लौटेगी A sine two pi T upon T plus X बटा N lambda plus pi radian में इसका मान परिवर्तित होता है क्योंकि 180 अंश से वापस लौटती है। उसके बाद इनकी विशेषताएं क्या हैं कि ये तरंगें माध्यम में आगे नहीं बढ़ती बल्कि उसी स्थान पर फैलती सिकुड़ती हैं। और दूसरा जो मैंने बताया आपको, जो पास पास निस्पंद दो होंगे तो उनके बीच की दूरी लैम्डा बटा टू होगी और एक निस्पंद और प्रस्पंद के बीच की दूरी लैम्डा बटा फोर हो जाएगी। तो ये एक इसकी विशेषता हो गई। पेज में आपको देता हूँ। और इनमें अप्रगामी अप्रगामी तरंगों की तुलना अगर करेंगे तो ये तरंगें एक निश्चित वेग से आगे बढ़ती हैं और इसमें जो है दो परिसीमन के बीच में स्थिर रहती हैं, आगे नहीं बढ़ती, उन्हीं में परिसीमन में स्थिर रहती हैं। इसमें ऊर्जा का संचरण होता है प्रगामी में, लेकिन इसके में ऊर्जा का संचरण नहीं होता है। तो यहाँ तक हम रहने देते हैं क्योंकि इसमें पाँच छः मिनट हो गया वीडियो। और साथ ही इसके क्वेश्चन आंसर भी आपको दिख गए कि बद्ध माध्यम क्या है, अप्रगामी तरंग किसे कहेंगे, समीकरण दे दीजिए, प्रगामी तरंग की विशेषता क्या है तथा इसकी तुलना कर दीजिए। तो ये तुलना भी हो गया। और ये दो क्वेश्चन मैं कल आपको बता दूंगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद छात्रों। और वीडियो को आप सुनते रहें, पेज भी मैं आपको दे ही रहा हूँ, पेज भी है, वीडियो भी है और टॉपिक भी है, टेलीफोनिक भी मेरी आपसे वार्ता हो रही है। जहाँ कंफ्यूजन हो उसको आप पूछ सकते हैं कभी भी किसी टाइम, ट्वेंटी फोर आवर आप कभी भी, मतलब रात का समय छोड़ के नौ से आठ सवेरे, उसके बाद आप कभी भी पूछ सकते हैं। Many many thanks.